स्वागत है आप सब का मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से और आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक और नया एक्सपेरिमेंट जो की होने वाला है पहले से बहुत जादा खास और बहुत जादा खतरनाक तो चलिए देखते हैं कि इस एक्सपेरिमेंट में आज हम क बल्ब को ऐसे जला कर पानी के अंदर डालेंगे तो क्या यह पानी के अंदर जलेगा या नहीं तो आपको पता है क्या नहीं पता मुझे भी नहीं पता तो चलिए एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं कि यह पानी के अंदर जलेगा या नहीं जैसे कि हमें पता है यह बल्प अगर ऐसे ही हम पानी में डाल देंगे तो यह ही डूबेगा इसलिए दूबाने के लिए हमने बड़ा सा पत्थर बांद दिया है और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए हमने वायर के बीच में एक फ्यूज लगाया है ताकि अगर कुछ भी गड़बढ हो तो हमारा जो है लाइन ड्रॉप हो जाए जिससे कोई भी अन्होनी ना हो तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं हमने लाइट को जला लिया है अब हम इसको डालने वाले हैं पानी के अंदर थोड़ा संभल कर इसे हमीं डाल रहे हैं पानी के अंदर यह चला गया पानी के अंदर फ्रेंड्स देखिए यह पानी के अंदर भी जल रहा है देख सकते हैं गाइस यह पानी के अंदर भी जल र अगर आपने नहीं पड़ा तो आप जाके 3D एट्स मूवी में देख सकते हैं तो क्या होगा अगर इसके अंदर हम salt water डाले तो चलिए इसमें हम salt water डालके देखते हैं तो गाइस यह हमारा salt water जो हमने पहले से तयार कर रखा है हमने इसे ग्लास में रखा है ताकि डालते समय हमें शौक न लगे तो अब हम डालेंगे इस salt water को इसमें और देखेंगे कि इसके बाद क्या यह बल्ब जलता है या नहीं चलिए डालते हैं कि देख सकते हैं गाइस salt water डालने के बाद light जो है कैसे बंद हो गया है दोस्तों कि लाइट पंद हो चुकी है शायद हमारा फ्यूज कट गया होगा है चलिए हम देखते हैं कि क्या हुआ है तो हमारा फ्यूज जो है वो खराब हो चुका है इसके वज़े से light नहीं जल रहा है शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि इसके अंदर बहुत ही एक पतला तार है जो की बीच से टूट गया है melt हो चुका है इसवज़ा से हमारा बल्प जो है नहीं जल रहा है तोFriends अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और वीडियो को जादा से जादा शेर कीजिए थैंक यू